में और हमारे साथ हैं आनंद कुमार जी, जो कि नेशनल प्रेसिडेंट हैं S C S T cell के और काफ़ी ऊँचे पदों पर भी रह चुके हैं एस सी एस टी समाज कल्याण में। तो आइए जानते हैं जिस तरीके से हाई कोर्ट का आज ऑर्डर आया है, नई दिल्ली हाई कोर्ट, शादी करने से ख़त्म नहीं हो जाता दुष्कर्म का आरोप, इस पर ये क्या कहना चाहेंगे? सर, आज जो कोर्ट का ऑर्डर आया है, जो भी टिप्पणी की है कोर्ट ने, क्या कहेंगे इस पर?
आज जो हाई कोर्ट का हमारा जो ऑर्डर आया है, मैं सबसे पहले मैं उसका स्वागत करता हूँ। और हमारे जो देश के अंदर जितनी भी महिलाएँ हैं, अब हमारे पास ऐसे बहुत से केस शिकायतें आती थी कि सर हमारे साथ ऐसा दुष्कर्म हुआ है, उनको पूरा न्याय नहीं नहीं मिल पाता था। और न्याय न मिलने से नारी बड़ी परेशान थी, लड़कियाँ बड़े परेशान रहती थी। आज कोर्ट ने साबित कर दिया है कि कि लड़की के साथ में जो भी जिस तरह बलात्कार, दुष्कर्म जैसे शब्द जो है, ये हटाना ही पड़ेगा। और जितने भी आज आपने देखा कि तमाम लड़कियाँ, जितने भी लड़के क्या करते थे, लड़की से पहले दोस्ती की, फिर शादी कर ली, फिर बच्चे पैदा किए, फिर उसको छोड़ दिया। ये सारे ड्रामाबाजी जो करते थे वो इसलिए करते थे कि सिर्फ सज़ा से बचने के लिए कि हमको सज़ा ना हो। मगर ये हाई कोर्ट ने ये फैसला सुनाकर सब जो ऐसे जो मनचले, जो मजनू टाइप के जो लोग थे, उन पर शिकंजा कसा है। और तमाम देश के अंदर
सर, कई तो ऐसे मामले भी आए हैं कि जैसी शादी करी वैसे ही छोड़ के भाग गए ताकि बलात्कार केस से वो बच जाएँ।
हाँ, ऐसे बहुत सारे केस थे। तो अब कोर्ट ने ऐसा फैसला सुना दिया जिसके लिए जो है अब ये मनचले मजनू टाइप के लोग बच ही नहीं सकते। और जब तक उनसे साथ बच्चे पैदा हो गए या शादी हो गई या किसी कानून के डर से उन्होंने जो भी कुछ कर लिया, मगर उसके लिए अभी भी वो सुरक्षित नहीं है। उसके बाद भी चाहे शादी कर लें, बच्चे पैदा हो जाए, उसके बाद भी कोर्ट ने अपने पास सेफ रखा है कि लड़की किसी तरह से उत्पीड़न ना हो। और जब तक लड़की को पूरी तरह से न्याय नहीं मिल पाता, वो केस उसका बरकरार रहेगा, बलात्कार का केस चलता रहेगा, दुष्कर्म का केस चलता रहेगा। इसके लिए सभी तमाम जो हमारे देश की जो लड़कियां हैं, जो हमारे उससे सुरक्षित मानी जाएंगी। और ऐसा भय करने से पहले, ऐसा दुष्कर्म करने से पहले लड़के पहले दस बार सोचेंगे कि जिससे कि हम ऐसा काम ना करें जिससे कि हमें आगे तक ये सज़ाएँ हमें मिलती रहे।
और ऐसी लड़कियों से क्या कहना चाहेंगे जो जिनके साथ काफ़ी घटनाएं घट जाती हैं, वो लोग सामने नहीं आ पाती हैं। इस वजह से भी कई लड़कियाँ ऐसे सामने नहीं आती कि उनकी नाम जो है बता दिया जाएगा या उनके घर का पता बता दिया जाएगा, उनकी जो भी है पहचान, आइडेंटिटी जो भी है वो सार्वजनिक ना हो जाए। तो इस पर क्या कहना चाहेंगे?
हमारे कोर्ट ने ये फैसला भी दिया है, अब ये सबको पता होना चाहिए कि जितनी भी हमारी जो अब तमाम हमारी जो फोर्स है, पुलिस की पुलिस है, उन्होंने एक इनका नाम गुप्त रखा जाता है, सभी लड़कियों का नाम गुप्त रखा जाता है और नाम बदल के ही केस चलाते हैं, जिससे कि लड़कियां जो है ये ना समझे कि हम लोगों का यहाँ पर जो उत्पीड़न होगा या हम लोगों का एडवर्टाइजमेंट होगी, मगर जितनी भी ऐसी लड़कियाँ होंगी सबको जो है इनका नाम गुप्त रखा जाए, उनको पूरी तरह से न्याय मिलेगा। और मैं समझता हूँ तमाम जितनी भी लड़कियाँ हैं, जितनी भी नारी इसी तरीके की जो जो बेचारी भटक रही हैं, घबराई हुई हैं, वो किसी तरह का संदेह ना करें, उनको पूरा न्याय मिलेगा और उनका नाम पूरी तरह से गुप्त रखा जाएगा। अपने प्रशासन की मदद ले, ऐसे मनचले मजनुओं को बंद कराने में बहुत बड़ा योगदान होगा। हम लोगों का भी किसी भी तरीके के हम लोगों की जो भी सहायता की ज़रूरत पड़ेगी, हम लोग सदैव जो है महिलाओं के साथ खड़े हुए हैं।
ऐसे ऐसे पेपर्स में पेपर भी आए हैं जिसमें लड़की का नाम जो है सार्वजनिक कर दिया जाता है।
ऐसे पेपरों को लिए भी एक अपना जो है नियम कानून बनने चाहिए कि किसी का नाम उजागर ना किया जाए, खासतौर लड़की का, जिससे कि क्योंकि आने वाले जो है उनके रिश्ते में, उनके पढ़ाइयों में, उनके कॉलेजों में बड़ी परेशानियां होती हैं। ऐसे लोगों को जो मीडिया वाले लोग हैं, जो प्रिंटिंग भी जो इस तरीके से औरत का नाम जिसके अभी नाम उछालना चाहते हैं, ऐसे पे शिकंजा कसा जाए जिस पे कि ऐसे भी मीडिया वाले कोई भी ऐसे काम ना कर सके।
तो ये थे हमारे साथ आनंद कुमार जी, जिन्होंने यही बताया कि जो भी लड़कियां भय से अगर सामने नहीं आती हैं, उन्हें ये भय रहता है कि हमारा नाम सार्वजनिक कर दिया जाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। उनकी जो पहचान होती है वो गुप्त रखी जाएगी और जितने भी ऐसे दुष्कर्म करने वाले लोग हैं उनको सज़ा मिलेगी अगर वो सामने आती हैं तो।